ये इश्क नहीं आसा, बस इतना समझ लीजिए कि आग का दरिया है और डूप कर जाना है वाकई मुहबत तमाम इम्तिहानों के दोर से गुजरती है लेकिन अगर वो वाकई मुहबत हो तो उसे फिर किसी का डर नहीं और अगर उस मुहबत में साजिश का कोई सिरा जुड़ा हो तो फिर कयामत ही कयामत है पिलाल पबजी वाली पाकिस्तान से आई सीमा भावी ATS के सवालों का जवाब दे रही है क्योंकि एक-एक सही जवाब उन्हें जिता सकता है सचिन और एक गलत जवाब उन्हें भिजवा सकता है जेल या फिर पाकिस्तान UPA ATS ने सीमा हैदर की पूरी कुंडली खंगालने के बाद पूश्टाच शुरू की है आज हम आपको बता रहे हैं वो सवाल जिनके सही जवाब या तो सीमा को क्लीन चिट दे सकते हैं या फिर मुश्किल में डाल सकते हैं दरसल ATS को सीमा हैदर पर भरोसा नहीं है सीमा का उठना, बैठना, चलना, फिरना और बोलने का एकसेंट सब कुछ कहीं से भी नहीं लगता कि वो उर्दू बोलने वाली हो सकती है फिलाल ATS के सामने पहली ये है कि सीमा हैदर किसी तरह कराची से शारजा और फिर शारजा से नेपाल और फिर नेपाल से रबुपूरा अपने चार बच्चों के साथ पहुँची बड़ा शक यह है कि सीमा की उम्र के हिसाब से चार बच्चे भी कई सवाल खड़े करते हैं अगर सीमा पर जासूस होने के आरोप लग रहे हैं तो फिर ये भी हो सकता है कि चार बच्चे सीमा पर जासूसी के श्रक को मिटाने का एक मुकमल जरिया हो जो गुलाम की तरफ हिंदुस्तान भेजे गए हो यही वज़ा है कि ATS एक एक शक्त से पूश्ताच कर रही है जो सीमा के हिंदुस्तान आने के लिए जिम्मदार है अब आपको बताते हैं कि ATS के क्या सवाल हैं जिनको सुनकर सीमा को भी कभी गुश्सा आया होगा तो कभी वो परिशान हुई होगी तो कभी वो खामोश रही होगी क्या तुम्हारी दोस्ती सचिन से वाकई PUBG खेलते वक्त हुई तुम दोनों की पहली मुलकात कब और कैसे हुई सोशल मीडिया पर तुम्हारे कितने अकाउंट हैं भारत आने तक किन किन मोबाइल नंबरों का इस्तमाल किया कराची में शार्जा और शार्जा से नेपाल कैसे आई काटमांडू में किस होटल में तुम दोनों कब तक रुखे और किस मंदिर में शादी की पाकिस्तान में जो मकान तुमने बेचा उसका सुबूत क्या है सीमा तुमारे पती गुलाम हैदर का सच क्या है क्या चारों बच्चे असल में तुम्हारे ही है पांचवी पास हो फिर तुमें इतनी अच्छी हिंदी और अंग्रेजी कैसे आती है क्या तुम किसी पाक एजेंसी के संपर्क में तो नहीं तुम्हारा सचीन से पहले भी कोई भारतिय दोस्त था क्या नौडा में तुमने किसी और से भी संपर्क किया था नौडा पुलिस ने इन सवालों में से कई सवालों को हल कर लिया है काटमांडू में पुलिस को सोर्से से होटल और दोनों के शादी वाले सवाल का जवाब मिल गया है इसकी पूरी जानकारी नोड़ा पुलिस के पास है वहीं ATS की एक टीम नेपाल जाएगी और शार्जा एरपोर्ट पर जाकर जानकारी एकठा की जाएगी खबर है कि जानकारी जुटाने के लिए लखनाव पुलिस की भी मदद ली जा सकती है और अगले आने वाले दिनों में भी इन सभी सवालों से परदा उठने की भी उम्मीद है